हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel AMJ4YOU में। आज का जो वीडियो है वो व्हाट्सअप से रिलेटेड है एक्चुअली। जैसा कि ऑलमोस्ट सबके मोबाइल में आजकल व्हाट्सअप बिजनेस और एक नॉर्मल व्हाट्सअप दोनों इंस्टॉल हो जाते हैं, एक ही डिवाइस में आप इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है एक्चुअली, जब मेरे मोबाइल में फर्स्ट व्हाट्सअप बिजनेस मैंने इंस्टॉल किया तो उस टाइम पे नोटिफिकेशन अगर मेरे को कोई कॉल या मैसेजेस करता था तो उसका मेरे को नोटिफिकेशन रिसीव हो जाता था। उसके बाद जब मैंने व्हाट्सअप इंस्टॉल किया नॉर्मल, तो एक इश्यू आना स्टार्ट हुआ कि मेरे को उस पर जब भी कोई मैसेजेस करता था तो मेरे को उसका नोटिफिकेशन तब पता लगता था जब मैं उसको ओपन करता था। फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ एक बार। ये मेरे डिवाइस में आप लोगों को दिख रहा होगा व्हाट्सअप बिजनेस भी है एंड व्हाट्सअप भी है। तो जब मैं इसको व्हाट्सअप से और व्हाट्सअप बिजनेस पे मैसेज किया, मैं एक बार ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। ये मेरा व्हाट्सएप बिजनेस नंबर है। जब मैं इस पर हाई करके लिख रहा हूँ तो आप लोगों को दिख रहा होगा कि नोटिफिकेशन यहाँ पे आ गया है, राइट। लेकिन इसका जस्ट मैं अगर ऑपोजिट करता हूँ कि मैं अपने व्हाट्सएप बिजनेस से और जब व्हाट्सएप नॉर्मल पे रिप्लाई करता हूँ यहाँ पे, तो मेरे को नोटिफिकेशन उधर रिसीव नहीं हुआ है। आप लोगों को दिख रहा होगा कि मैसेज डिलीवर हो गया है बट नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है, और जब मैं उसको ओपन करूँगा तब मेरे को उसका नोटिफिकेशन रिसीव होगा, राइट। तो ये इश्यू था। इसको ट्रबल शूट अगर ये आपको भी आ रहा है तो आप इसको कैसे चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जाना कहाँ है, आपका जो नॉर्मल व्हाट्सएप है उसकी सेटिंग्स पे जाना है। जब आप सेटिंग्स पे आ जाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन में आना है और यहाँ पे आप लोगों को चेक करना है कि जो आपका फर्स्ट कन्वर्सेशन टोन्स है वो ऑफ है या ऑन, आप उसको ऑन कर दीजिए। उसके बाद जो मैसेजेस में आपका नोटिफिकेशन टोन है वहाँ पे आप लोगों ने साइलेंट सेलेक्ट कर रखा है, वाइब्रेट सेलेक्ट कर रखा है, या कुछ भी, वो आप लोग चेकआउट कर लीजिए। अगर वहाँ पे साउंड्स हैं तो मैंने जो है फॉर फर्स्ट नन है, यहाँ पे मैं एक डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, सेव कर दिया है। इसके बाद जो भी और है यूज़ हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन वो भी ऑन कर दीजिए। उसके बाद रिएक्शन नोटिफिकेशन से अगर आपके मैसेजेस पे कोई रिएक्शन डालता है तो उसका भी आप ऑन कर सकते हैं। हाई प्रायोरिटी ये ग्रुप मैसेजेस की सेटिंग्स हैं वो भी आप सेम रख लीजिए। तो ये आपके आपने नोटिफिकेशंस की सेटिंग्स अपडेट कर दी हैं। अब आप एक बार चेक कर सकते हैं कि आप व्हाट्सएप बिजनेस से आपको कोई नॉर्मल व्हाट्सएप पे मैसेज डालेगा तो उसका नोटिफिकेशन आएगा या नहीं आएगा, तो वो चेक कर लेते हैं।
आप लोगों को दिख रहा होगा कि मेरा मैसेज डिलीवर हो गया है, बट स्टिल मुझे अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। दैट मीन्स अभी भी हमने सेटिंग्स अपडेट करने के बाद भी कुछ ना कुछ इश्यू है। अगर या तो आपका प्रॉब्लम यहाँ पे रिजॉल्व हो जाएगा, अगर इन केस नहीं होता है, स्टिल आपको प्रॉब्लम आ रही है कि आपको मैसेजेस का पता नहीं लग रहा है, तो आप एक काम कर सकते हैं, आप अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाइएगा, वहाँ से आपको सेलेक्ट करना है नोटिफिकेशंस। यहाँ से नोटिफिकेशन में जब आप जाओगे तो यहाँ पे आपको ऐप नोटिफिकेशंस मिलेंगे। जब आप वहाँ पे जाओगे तो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा ऑल ऐप्स, ताकि आपको जो भी आपके मोबाइल में एप्लीकेशंस हैं वो आपको नज़र आ जाएंगी। यहाँ से आप जिस भी ऐप पे काम करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट। तो यहाँ से हमें व्हाट्सएप पे प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा कि व्हाट्सएप के सामने जो नोटिफिकेशन आइकन है वो ऑफ है, लेकिन मेरा व्हाट्सएप बिजनेस का है वो यहाँ पे ऑन है। तो यहाँ पे आप एक काम कर सकते हैं, इसको भी यहाँ से टर्न ऑन कर सकते हैं। जब आप यहाँ पे व्हाट्सएप का जो नोटिफिकेशन ऑन कर देंगे उसके बाद एक बार आप ट्राई कर सकते हैं मैसेज करके, अगर आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ या नहीं हुआ। तो मैं एक बार यहाँ से मैसेज, राइट, अभी जैसे ही आपने मैसेज किया तो आपको नोटिफिकेशन ऊपर आ गया है। तो ये इशू था मोस्टली, अगर आप लोगों को भी आ रहा है तो आप इसको ऐसे ट्रबल शूट कर सकते हैं। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहिए, और अगर आपको आपके मोबाइल से रिलेटेड या कोई टेक्निकल एरर आ रहा है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, जहाँ तक पॉसिबल होगा हम सॉल्यूशन के साथ आप तक पहुँचेंगे। तब तक के लिए good bye, take care and thank you.